तो आगे अब हमरे मन के जाने है सूरजमुखी कर बारे में। तो सूरजमुखी कर उन्नत प्रभेद है डी आर एस एफ एक सौ आठ ओ पी। भाई ओ पी किस्म कर औसत उपज होयल 10 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टर। संकर किस्म कर उपज होयल 14 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर खेती कर तैयारी दो तीन धाव खेत के बेस नियर जोइत देवे के चाही। पाटा चलाए के एक सम कर लेवें। रबी या कि बसंत कलाकर सूरजमुखी लगिन बुने कर पहले पटाए के भूई कर तैयारी करें, जेकर से माटी में नमी बनल रहे। बुने बेरा खरीफ फसल 1 जुलाई से 15 जुलाई, रबी फसल 13 जुलाई से 15 जुलाई में बुन देक चाहिए। बसंत कला या कि गरम कला में लगाए वाला फसल कर बुने के बेरा है 15 फरवरी से 15 मार्च। बिहिन कर दर इकर बिहिन दर 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर होयल। पौधा मनक दूरी बुनेक लगिन दर बनाएक बेस रहेल। इकर ले दर से दर कर दूरी 60 सेंटीमीटर और पौधा कर दूरी 30 सेंटीमीटर होएक चाहिए। माइंद या कि उर्वरक कर प्रयोग 5 टन सड़ल गोबर कर माइंद के प्रति हेक्टर में दे देक चाहिए। जे खेत बारिश कर पानी कर असरा में रहेल सहाँ 40 किलोग्राम नेत्रजन, 50 किलोग्राम पोटास और 25 किलोग्राम सल्फर प्रति हेक्टर में देख चाहिए। पटायक लगिन ओपी किस्म ले 50 अनुपात 40 अनुपात 25 अनुपात 25 किलोग्राम नेत्रजन, स्फुर, पोटास और सल्फर प्रति हेक्टर में देख चाहिए। निकाई और गुड़ाई बुने कर 20 से 25 दिनक बादे और 35 से 40 दिन कर बादे निकाई गुड़ाई कर देवें। फसल के 60 दिन कर खरपतवार से सफा रखे चाहिए। खरपतवार नाश करैया पेंडामेथालिन 1.5 किलोग्राम सक्रिय तत्व प्रति हेक्टर कर दर से छिड़काव करे चाहिए। पौधा जखन ठेहुना तक ऊंच हो जाए तो उकर जड़ के आसे पासे माटी चघाए देवे। पानी कर प्रबंधन रबी फसल लगिन कांति वर्धन अवस्था जैसे कली प्रवर्तन 20 से 25 दिनक बाद, पुष्प प्रवर्तन 55 से 60 दिनक बाद और बीजा प्रवर्तन 70 से 75 दिनक बाद में तीन धाव पटाए देख चाहिए। बसंत और गरम कला फसल में चार से दस धाव पटाए चाहिए। इसन हरेक 10 से 15 दिनक भीतरे करेक चाहिए। खरीफ फसल में पटाए दरकार नी रहेल। अब पौधा कर संरक्षण, पिलवा कर रोकथाम, लाही या जैसिड से बचाए लगिन ऑक्सीडेमेटॉन मिथाइल या मोनोक्रोटोफॉस कर शून्य दशमलव एक प्रतिशत घोल से छिड़काव करे चाहिए। बीमारी से रोकथाम, पत्र लांछन से बचाए लगिन आइप्रेडियान शून्य दशमलव दो कर दो धाव छिड़काव कर देख चाहिए। तीस से पैंतालीस दिनक बादे करे चाहिए। निक्रोसिस बीमारी से बाँचे लगिन बिहिन कर दवाई इमिडा क्लोरोपिड पाँच ग्राम प्रति किलोग्राम बिहिन कर दर से और शून्य दशमलव एक प्रतिशत कर दर से दो धाव छिड़काव तीस और पैंतालीस दिन कर बादे करे चाहिए। डाउनी मिल्ड्यू या पाउडरी मिल्ड्यू से बचाए लगिन इंडोफिस एम पैंतालीस के शून्य दशमलव दो प्रतिशत घोल से दो धाव छिड़काव करे चाहिए। अब इकर कटनी, जखन फूल कर पाछे बटे पियर पड़ जाए तभे कटनी करे चाहिए और रौद में सुखाए के समाट से ढढ़ाए के बीजा के निस्काय देवें और बढ़िया से उके भंडारण कर देवें।